हेलो दोस्तों, मैं आशीष कुमार अपने YouTube channel bihar gk tricks में आपका स्वागत करता हूं। आज मैं ghatna chakra के economics का part 2 लेकर आया हूं, जिसमें हम लोग आज इस पुस्तक के दूसरे चैप्टर राष्ट्रीय आय के बारे में जानेंगे। अगर आप लोगों ने अब तक हमारा चैनल bihar gk tricks subscribe नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग इसके नोट्स को पढ़ेंगे। तो आइए नोट्स को पढ़ते हैं। आर्थिक सीमा की संकल्पना। राष्ट्रीय आय लेखांकन समष्टि अर्थशास्त्र की एक शाखा है और राष्ट्रीय आय तथा संबंधित समुच्चयों का आकलन इसका एक भाग है। राष्ट्रीय आय और इससे संबंधित कोई भी समुच्चय एक देश की उत्पादन क्रियाओं का माप है। आगे है आर्थिक सीमा। संयुक्त राष्ट्र संघ के अनुसार आर्थिक सीमा एक देश की सरकार द्वारा प्रशासित वह भौगोलिक सीमा है जिसमें व्यक्तियों, वस्तुओं और पूंजी का निर्बाध संचालन होता है। इस परिभाषा का आधार व्यक्तियों, वस्तुओं और पूंजी के संचलन की स्वतंत्रता है। आगे है आर्थिक सीमा का क्षेत्र के बारे में जानते हैं। तो पहला पॉइंट है देश की राजनीतिक सीमा अर्थात समुद्री सीमा और आकाशीय क्षेत्र सहित। दूसरा पॉइंट है देश के विदेशों में दूतावास, वाणिज्य दूतावास तथा सैनिक प्रतिष्ठान। तीसरा है देश के निवासियों द्वारा दो या दो से अधिक देशों के मध्य चलाए जाने वाले जलयान व वायुयान। चौथा पॉइंट है मछली पकड़ने की नौकाएं, तेल व प्राकृतिक गैस यान जो अंतर्राष्ट्रीय जल सीमाओं में या उस क्षेत्र में चलाए जाते हैं जिन पर देश का अनन्य अधिकार है। अगला प्रश्न है राष्ट्रीय आय समुच्चयों की दो श्रेणियां होती है, देशीय और राष्ट्रीय, अर्थात देशीय उत्पाद और दूसरा राष्ट्रीय उत्पाद। एक देश की आर्थिक सीमा में स्थित उत्पादन इकाइयों द्वारा किया गया उत्पादन देशीय उत्पाद कहलाता है। आगे है निवासी की संकल्पना। नागरिक और निवासी दो भिन्न शब्द हैं। एक व्यक्ति एक देश का नागरिक हो सकता है और किसी अन्य देश का निवासी। जो भारतीय विदेशों में रहते हैं वे भारत के नागरिक हैं और जिस देश में रहते हैं उसके निवासी। दूसरा है निवासी की परिभाषा। तो आइए जानते हैं निवासी की क्या परिभाषा है। एक व्यक्ति या एक संस्था उस देश का निवासी कहलाता है जिस देश में रहता है या स्थित है, वह उसी की आर्थिक सीमा में उसके आर्थिक हित का केंद्र है। अगला है आर्थिक हितों का केंद्र में दो बातें शामिल हैं। पहला, वह निवासी अर्थात व्यक्ति या संस्था उस देश की आर्थिक सीमा में रहता है या स्थित है। दूसरा है उसकी कमाने, खर्च करने और संचय करने की आर्थिक क्रियाएं वहीं से होती है। अब आइए चलते हैं आगे देखते हैं। आगे है एक देश के निवासियों द्वारा किया गया उत्पादन राष्ट्रीय उत्पाद कहलाता है। उस उत्पादन चाहे उस देश की आर्थिक सीमा में किया गया हो या उससे बाहर। अगला प्रश्न है इसकी तुलना में उन सभी उत्पादन इकाइयों द्वारा किया गया उत्पादन जो एक देश की आर्थिक सीमा में स्थित है देशीय उत्पाद कहलाता है, चाहे यह उत्पादन निवासियों द्वारा किया गया हो या गैर निवासियों द्वारा किया गया हो। अब आइए चलते हैं आगे जानते हैं राष्ट्रीय उत्पाद और देशीय उत्पाद में संबंध।
किसी देश की आर्थिक सीमा में किया गया कुल उत्पादन घरेलू उत्पाद होता है। किसी देश की निवासियों द्वारा किया गया कुल उत्पादन राष्ट्रीय उत्पाद होता है। अब आइए जानते हैं राष्ट्रीय उत्पाद बराबर देशीय उत्पाद प्लस देश की निवासियों द्वारा आर्थिक सीमा से बाहर किया गया उत्पादन माइनस देश की आर्थिक सीमा में गैर निवासियों द्वारा किया गया उत्पादन, या फिर यह भी कर सकते हैं राष्ट्रीय उत्पाद बराबर देशीय उत्पाद प्लस विदेशों से प्राप्त कारक आय माइनस विदेशों की को दी गई कारक आय, या फिर राष्ट्रीय उत्पाद बराबर देशीय उत्पाद प्लस विदेशों से निवल कारक आय। अगला पॉइंट है, यदि विदेशों से प्राप्त कारक आय विदेशों को दी गई कारक आय से अधिक होती है तो विदेशों से निवल कारक आय धनात्मक होगी। अगला पॉइंट है, यदि विदेशों से प्राप्त कारक आय विदेशों को दी गई कारक आय से कम होती है तो विदेशों से निवल कारक आय ऋणात्मक होगी। आगे है औद्योगिक वर्गीकरण। उत्पादन इकाइयों का अलग अलग औद्योगिक समूहों या क्षेत्रकों में समूहीकरण औद्योगिक वर्गीकरण कहलाता है। प्रथम क्षेत्र में अर्थात प्राथमिक क्षेत्र में जानते हैं, इस क्षेत्र में उन उत्पादन इकाइयों को शामिल किया जाता है जो प्राकृतिक संसाधनों के दोहन से उत्पादन करती है, जैसे कृषि, पशुपालन, मछली पकड़ना, खनिज निकालना, वानिकी अर्थात वानिकी आदि। इससे द्वितीयक क्षेत्र के लिए कच्चा माल मिलता है। अगला पॉइंट है द्वितीयक क्षेत्र। इस क्षेत्र में वे उत्पादन इकाइयाँ शामिल होती हैं जो एक प्रकार की वस्तु को दूसरे प्रकार की वस्तु में परिवर्तित करती है, जैसे कारखाने, निर्माण, बिजली उत्पादन, जल आपूर्ति आदि इसके कुछ प्रमुख उदाहरण हैं। और तृतीय क्षेत्र में इसे सेवा क्षेत्र भी कहते हैं। इसके अंतर्गत सेवाओं का उत्पादन करने वाली उत्पादन इकाइयाँ आती है, जैसे परिवहन, व्यापार, शिक्षा, होटल, सरकारी प्रशासन, वित्त आदि इसके कुछ प्रमुख उदाहरण हैं। अब आइए चलते हैं आगे देखते हैं। आगे है राष्ट्रीय आय लेखांकन में राष्ट्रीय आय संबंधित बहुत से समुच्चय होते हैं। पहला देशीय व राष्ट्रीय, दूसरा सकल व निवल और तीसरा कारक लागत पर आकलित और बाजार कीमत पर आकलित। अब आइए जानते हैं निवल राष्ट्रीय व देशीय उत्पाद। तो निवल देशीय उत्पाद बराबर सकल देशीय उत्पाद माइनस मूल ह्रास। अगला है निवल राष्ट्रीय उत्पाद बराबर सकल राष्ट्रीय उत्पाद माइनस मूल ह्रास। अगला पॉइंट है बाजार कीमत पर आकलन और साधन लागत पर आकलन। साधन लागत पर देशीय उत्पाद बराबर बाजार मूल्य पर देशीय उत्पाद माइनस अप्रत्यक्ष कर प्लस सरकारी सहायता अर्थात आर्थिक सहायता।
अप्रत्यक्ष कर और सरकारी सहायता के अंतर दो अंतर को निवल अप्रत्यक्ष कर कहते हैं। अब आइए जानते हैं निवल अप्रत्यक्ष कर बराबर अप्रत्यक्ष कर माइनस सरकारी सहायता। अगला पॉइंट है, साधन लागत पर राष्ट्रीय उत्पाद को राष्ट्रीय आय कहते हैं। राष्ट्रीय आय बराबर बाजार मूल्य पर सकल देशीय उत्पाद माइनस मूल्यह्रास माइनस निवल अप्रत्यक्ष कर प्लस विदेशों से निवल कारक आय। अब आइए जानते हैं राष्ट्रीय आय के आकलन की विधियाँ कि किस प्रकार से राष्ट्रीय आय को मापा जाता है। तो राष्ट्रीय आय के चक्रीय प्रवाह से हमें इसके आकलन की तीन विधियाँ मिलती है। पहला है उत्पादन अर्थात मूल्य वृद्धि विधि, आय विधि और व्यय विधि। उत्पादन अर्थात मूल समृद्धि विधि, इसके अंतर्गत पहले हम प्रत्येक क्षेत्रक में बाजार कीमत पर सकल मूल्य संवर्धित सॉरी संवृद्धि ज्ञात करते हैं और सभी क्षेत्रकों की इस मूल्य समृद्धि का योग करने में हमें बाजार कीमत पर सकल घरेलू उत्पाद ज्ञात हो जाता है। आगे है आय विधि के बारे में जानते हैं। तो आय विधि क्या है? इस विधि के अंतर्गत पहले क्षेत्रक द्वारा किए गए कुल कारक भुगतान का आकलन करते हैं, फिर तीनों क्षेत्रकों के कारक भुगतानों का योग करते हैं। करने से हमें साधन लागत पर निवल मूल्य वृद्धि या देशीय कारक आयात ज्ञात हो जाती है। अगला पॉइंट है देशीय कारक आय के निम्नलिखित घटक होते हैं। पहला कर्मचारियों का पारिश्रमिक, दूसरा किराया और रॉयल्टी, तीसरा ब्याज और चौथा लाभ। अगला है मिश्रित आय से तात्पर्य है सारे कारकों की सम्मिलित आय, अतः साधन लागत पर निवल क्षेत्रीय उत्पाद बराबर कर्मचारियों का पारिश्रमिक प्लस किराया व रॉयल्टी प्लस ब्याज प्लस लाभ प्लस मिश्रित आय आदि हो। आगे है व्यय विधि। तो व्यय विधि किसे कहते हैं? तो इस विधि के अंतर्गत हम उपभोग और निवेश पर किए गए व्यय को जोड़ लेते हैं। यह व्यय देशीय उत्पाद पर किया गया व्यय होता है। इसके विभिन्न घटक हैं। अब आइए जानते हैं आगे। तो इसके कौन कौन से विभिन्न घटक हैं? तो पहला है निजी अंतिम उपभोग व्यय, दूसरा सरकारी अंतिम उपभोग व्यय, तीसरा सकल देशीय पूंजी निर्माण और चौथा निवल निर्यात। आगे है प्रयोज्य आय। उपभोग व्यय और बचत के लिए उपलब्ध आय को प्रयोज्य आय कहते हैं। इसके कारक आय और हस्तांतरण गैर कारक आय दोनों शामिल होती है। राष्ट्रीय आय में केवल कारक आय शामिल होती है। यदि राष्ट्रीय आय ज्ञात हो तो प्रयोज्य आय ज्ञात की जा सकती है। अगला है राष्ट्रीय प्रयोज्य आय के बारे में जानते हैं। तो राष्ट्रीय प्रयोज्य आय से संबंधित दो समुच्चय होते हैं। पहला है सकल राष्ट्रीय प्रयोज्य आय और दूसरा निवल राष्ट्रीय प्रयोज्य आय। सकल राष्ट्रीय प्रयोज्य आय बराबर राष्ट्रीय आय प्लस निवल अप्रत्यक्ष कर प्लस मूल्य ह्रास प्लस विदेशों से निवल चालू हस्तांतरण। अगला है भारत के संबंध में।
किसी राष्ट्र के नागरिकों द्वारा एक वर्ष की अवधि में उत्पादित समस्त अंतिम वस्तुओं एवं सेवाओं का कुल मौद्रिक मूल्य राष्ट्रीय आय कहलाता है। भारत में राष्ट्रीय आय की गणना निम्न तीन विधियों से की जाती है। पहला, उत्पादन विधि, अर्थात समस्त संसाधनों द्वारा कुल अंतिम उत्पादन। दूसरा, आय विधि, समस्त संसाधनों द्वारा अर्जित कुल आय। और तीसरा है व्यय विधि, अर्थात समस्त उपभोग या व्ययों का योग। अगला पॉइंट है, भारत में राष्ट्रीय आय का सर्वप्रथम अनुमान दादा भाई नौरोजी ने सोलह सौ अड़सठ ईस्वी में लगाया था। तीसरा है, स्वतंत्रता के पूर्व भारत में विलियम डिग्बी, फिडले सिराज शाह एवं Khambhat R R C Desai, B Natarajan आदि ने भी राष्ट्रीय आय का अनुमान प्रस्तुत किया। अगला है, राष्ट्र स्वतंत्रता के पूर्व सर्वाधिक वैज्ञानिक अनुमान वर्ष 1931 से 32 में वी के आर वी राव द्वारा प्रस्तुत किया गया। अगला है, स्वतंत्रता के पश्चात भारत में राष्ट्रीय आय की गणना हेतु वर्ष उन्नीस सौ उनचास में पीसी महालनोबिस की अध्यक्षता में राष्ट्रीय आय समिति का गठन किया। अगला है, तीन सदस्यीय इस समिति में डी आर गॉडगिल एवं वी के आर वी राव भी सदस्य थे। अगला है, इस समिति द्वारा वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन में पहली जबकि वर्ष उन्नीस सौ चौवन में दूसरी रिपोर्ट प्रस्तुत की गई। वर्तमान में राष्ट्रीय आय की गणना राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय पूर्व में केंद्रीय सांख्यिकी कार्यालय द्वारा की जाती थी। और आखिरी पॉइंट है, N S O C S O केंद्रीय सांख्यिकी एवं कार्यक्रम क्रियान्वयन मंत्रालय के अधीन कार्य करती है। अब आइए चलते हैं अगले पेज पर। अब आगे है राष्ट्रीय आय की अवधारणा। तो पहला पॉइंट है सकल घरेलू उत्पाद अर्थात जीडीपी किसे कहते हैं? तो किसी देश की भौगोलिक सीमा के भीतर एक वित्तीय वर्ष में उत्पादित समस्त अंतिम वस्तुओं एवं सेवाओं का कुल मौद्रिक मूल्य उस देश का घरल सकल घरेलू उत्पाद अर्थात जीडीपी कहलाता है। दूसरा पॉइंट है विश्व बैंक के आंकड़ों के अनुसार वर्तमान अर्थात वर्ष 2018 में क्रय शक्ति क्षमता अर्थात पीपीपी के आधार पर भारत की जीडीपी विश्व की तीसरी अर्थात चीन एवं यूएसए के बाद सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। अगला पॉइंट है बजट अनुमान 2020-21 एवं आर्थिक समीक्षा 2019-20 के अनुसार भारत विश्व की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। अगला पॉइंट है विश्व बैंक के अनुसार भारत से बड़ी चार अर्थव्यवस्थाएँ क्रमशः घटते क्रम में यूएसए, चीन, जापान तथा जर्मनी है। अगला पॉइंट है आर्थिक समीक्षा 2019-20 के अनुसार भारतीय अर्थव्यवस्था का सकल घरेलू उत्पाद अर्थात जीडीपी वर्ष 2018-19 के 6.8 प्रतिशत की तुलना में काफ़ी कम होकर वर्ष 2019-20 में 5 प्रतिशत अनुमानित है। अगला है सकल राष्ट्रीय उत्पाद अर्थात जीएनपी किसी देश के नागरिकों अर्थात निवासी एवं अनिवासी दोनों द्वारा किसी वित्तीय वर्ष में उत्पादित अंतिम वस्तुओं एवं सेवाओं के कुल मौद्रिक मूल्य को उस देश का सकल राष्ट्रीय उत्पाद अर्थात जीएनपी कहा जाता है। अगला पॉइंट है, सकल राष्ट्रीय आय की गणना में विदेश में कार्यरत देश के नागरिक की आय को जोड़ा जाता है, जबकि देश के भीतर कार्यरत विदेशी व्यक्तियों की आय को घटा दिया जाता है, अर्थात जीएनपी बराबर जीडीपी प्लस विदेश से अर्जित शुद्ध आय। अगला पॉइंट है, आर्थिक समीक्षा 2019-20 के अनुसार 2019-20 में भारत की सकल राष्ट्रीय आय अर्थात जीएनआई स्थिर कीमतों पर पाँच प्रतिशत की वृद्धि दर के साथ एक सौ छियालीस दशमलव तीन जीरो लाख करोड़ रुपये अनुमानित है। अगला पॉइंट है, चालू कीमतों पर भारत की जीएनआई वर्ष दो हज़ार उन्नीस बीस में सात दशमलव छः प्रतिशत वृद्धि दर के साथ दो सौ दो दशमलव तीन नौ लाख करोड़ की रुपये अनुमानित है। आगे है राष्ट्र सॉरी शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद अर्थात एनएनपी सकल राष्ट्रीय उत्पाद में मूल ह्रास को घटा देने पर शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद प्राप्त होता है। अगला प्रश्न है, सॉरी अगला पॉइंट है, साधन लागत पर शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद को ही राष्ट्रीय आय कहा जाता है। अगला पॉइंट है, आर्थिक समीक्षा 2019-20 के अनुसार वर्ष 2019-20 में भारत की राष्ट्रीय आय अर्थात एनएनआई स्थिर कीमतों पर पाँच प्रतिशत की वृद्धि के साथ एक सौ उनतीस दशमलव चार नौ लाख करोड़ रुपये अनुमानित है। अगला प्रश्न है, जबकि वर्ष दो हज़ार अठारह उन्नीस में स्थिर कीमतों पर राष्ट्रीय आय पाँच प्रतिशत की वृद्धि के साथ एक सौ तेईस दशमलव तीन जीरो लाख करोड़ रुपये है। अगला पॉइंट है, जहां वर्ष दो हज़ार अठारह उन्नीस में भारत की प्रति व्यक्ति आय स्थिर कीमतों पर बयानवे हज़ार पाँच सौ पैंसठ रुपये जबकि चालू कीमतों पर एक लाख छब्बीस हज़ार चार सौ छः रुपये है। वहीं वर्ष दो हज़ार उन्नीस बीस में भारत की प्रति व्यक्ति आय स्थिर कीमतों पर छियानवे हज़ार पाँच सौ तिरसठ रुपये जबकि चालू कीमतों पर एक लाख पैंतीस हज़ार पचास रुपये अनुमानित है। अब आइए आगे देखते हैं। अब आगे है प्रश्न कोश, तो अब आइए एक एक प्रश्नों को देखते हैं। पद राष्ट्रीय आय निरूपित करता है तो किसे निरूपित करता है? तो उसका उत्तर है सी, बाजार कीमतों पर सकल राष्ट्रीय उत्पाद, मूल ह्रास और अप्रत्यक्ष करों को घटाकर सब्सिडी जोड़कर। आप इसे देखकर समझ सकते हैं। अगला पॉइंट है राष्ट्रीय आय। राष्ट्रीय आय बराबर साधन लागत पर निवल राष्ट्रीय उत्पाद है। आगे है अगला प्रश्न है, कुल राष्ट्रीय उत्पाद एवं सकल राष्ट्रीय उत्पाद है, तो ये स्टार मार्क्स है। तो आइए इसके विस्तार को पढ़ते हैं। निवल राष्ट्रीय उत्पाद और सकल राष्ट्रीय उत्पाद के द्वारा राष्ट्रीय उत्पाद का मूल्य मापन किया जाता है, तथापि ये दोनों भिन्न भिन्न हैं। जीएनपी किसी देश के नागरिक द्वारा एक वर्ष में उत्पादित सभी अंतिम वस्तुओं एवं सेवाओं का कुल मूल्य होता है, जिसमें से पूंजी ह्रास को घटाने से एनएनपी प्राप्त होता है, अर्थात एनएनपी बराबर जीएनपी माइनस मूल्य ह्रास। अतः विकल्प ए और डी दोनों को सही माना जाता है। अगला प्रश्न है, किसी दी गई अवधि के लिए एक देश की राष्ट्रीय आय, तो इसका सही उत्तर है डी, उत्पादित अंतिम वस्तुओं और सेवाओं के मौद्रिक मूल्य के बराबर होगी। आइए इसके विस्तार को पढ़ते हैं। राष्ट्रीय आय से आशय किसी अर्थव्यवस्था में एक विशेष समय अवधि में देश के नागरिकों द्वारा उत्पादित समस्त अंतिम वस्तुओं और सेवाओं के कुल मौद्रिक मूल्य से है। <clears throat> Sorry, भारत में राष्ट्रीय आय की गणना केंद्रीय सांख्यिकी एवं कार्यक्रम क्रियान्वयन मंत्रालय के तहत केंद्रीय सांख्यिकी संगठन द्वारा की जाती है। आगे है, एक खुली हुई अर्थव्यवस्था में अर्थव्यवस्था की राष्ट्रीय आय वाई है। सी आई जी एक्स एम का क्रमशः अर्थ है उपभोग, निवेश, सरकारी खर्च, कुल निर्यात और कुल आयात। तो इसका सही उत्तर है वाई अर्थात राष्ट्रीय आय equal to C plus I plus G plus X minus M. आगे है, यदि एक दी गई समय अवधि में कीमतें और मौद्रिक आय दोनों दुगनी हो जाए तो वास्तविक आय क्या होगी? तो इसका उत्तर है सी, अपरिवर्तित रहेगी। एक दी गई समय अवधि में कीमतें और मौद्रिक आय दोनों दुगनी होने पर वास्तविक आय अपरिवर्तित रहेगी, क्योंकि बढ़ी हुई कीमतें बढ़ी बढ़ी हुई मौद्रिक आय को प्रतिसंतुलित कर देगी। इससे वास्तविक आय पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। आगे है कि सैद्धांतिक रूप से यदि आर्थिक विकास की कल्पना की जाती है तो इनमें से किस एक को साधारणतः ध्यान में नहीं रखा जाता है? तो इसका उत्तर है बी, विश्व बैंक से वित्तीय सहायता में वृद्धि। आर्थिक विकास में सकल घरेलू उत्पाद अर्थात जीडीपी, सकल राष्ट्रीय उत्पाद अर्थात जीएनपी व प्रति व्यक्ति सकल राष्ट्रीय उत्पाद में वृद्धि का ध्यान रख, रखा जाता है। अगला प्रश्न है, भारतीय अर्थव्यवस्था के बारे में अमर्त्य सेन के सुझावों से संबंधित निम्नांकित कथनों पर विचार दीजिए। तो इसका सही उत्तर है बी, दो, तीन तथा चार सही है। तो आइए जानते हैं दो, तीन, चार में क्या है। तो दो में इसे जन उन्मुख होना चाहिए, तीसरा में सबसे अधिक निर्धन व्यक्ति की आर्थिक सुरक्षा होनी चाहिए और चौथा है विश्व अर्थव्यवस्था में इनके एकीकरण के साथ राष्ट्रीय बचाव होना चाहिए।
आगे है, सॉरी इसके विस्तार को पढ़ते हैं। अमर्त्य सेन कल, कल्याणकारी अर्थव्यवस्था से संबंधित है, सॉरी अर्थशास्त्र से संबंधित है। उनके अनुसार आर्थिक विकास का मुख्य लक्ष्य मानवीय विकास है। अपने इसी दृष्टिकोण के कारण अमर्त्य सेन ने भारतीय अर्थव्यवस्था के संदर्भ में प्रश्नगत दो, तीन एवं चार कथनों की सिफारिश की थी। अब आइए चलते हैं आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, यह विचार की भविष्य में भारतीय नियोजन में वस्तुओं से अधिक ध्यान व्यक्तियों पर देना चाहिए व्यक्त किया गया था, तो इसका उत्तर है ए अमर्त्य सेन द्वारा। अगला प्रश्न है, हिंदू वृद्धि दर किस वृद्धि दर से संबंधित है? तो इसका उत्तर है बी राष्ट्रीय आय। प्रोफेसर राजकृष्ण ने वर्ष उन्नीस सौ इक्यासी में अमेरिकन ECONOMICS एसोसिएशन में बोलते हुए हिंदू वृद्धि दर का सर्वप्रथम प्रयोग किया। उसके अनुसार हिंदू परंपरा जो विकास के अनुकूल नहीं है अथवा जिसमें विकास को प्रश्रय नहीं दिया जाता के कारण ही भारतीय अर्थव्यवस्था में राष्ट्रीय आय वृद्धि दर तीन दशमलव पाँच के आसपास बनी हुई है। स्पष्ट है कि प्रोफेसर राजकृष्ण द्वारा प्रयुक्त हिंदू वृद्धि दर राष्ट्रीय आय से संबंधित है। आगे है, हिंदू वृद्धि दर किससे संबंधित है? तो अभी जस्ट हम लोगों ने पढ़ा पढ़ा किससे? तो बी जीडीपी से। अगला प्रश्न है, आर्थिक विकास सामान्यतः युग्मित होती है, तो इसका उत्तर है बी स्फीति के साथ। आर्थिक विकास के साथ साथ सामान्यतः वस्तुओं की मांग बढ़ती है और आय में भी वृद्धि होती है। इसी कारण आर्थिक विकास सामान्यतः स्फीति के साथ युग्मित हो जाती है। अगला प्रश्न है, निम्न कारण से जीएनपी में श्रम की भागीदारी कम है, तो इसका उत्तर है डी कीमतों की तुलना में मजदूरी कम। सकल राष्ट्रीय उत्पाद में श्रम की भागीदारी कम होने के कारण कीमतों की तुलना में मजदूरी का कम होना है। कीमत वृद्धि भारतीय अर्थव्यवस्था के मुख्य लक्षण है, जिस कारण मजदूरों सॉरी मजदूरी में यदि वृद्धि होती है तो भी परिणामी लाभ कम होता है। आगे है, मिलान करना है, तो इसका सही उत्तर है डी, अर्थात आर्थिक विकास कैसा है तो संरचनात्मक परिवर्तन। आर्थिक वृद्धि कैसी है तो सकल घरेलू उत्पाद संपोषित विकास है तो पर्यावरण और जीवन की गुणवत्ता है तो स्वास्थ्य। आगे है, भारतीय अर्थव्यवस्था के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, तो इसका सही उत्तर केवल दो होगा, अर्थात सकल घरेलू उत्पाद अर्थात जीडीपी में सार्वजनिक क्षेत्र के प्रतिशत अंश में विगत एक दशक में कमी आई है।
अब आइए आगे देखते हैं। आगे है, भारतीय अर्थव्यवस्था के संदर्भ में निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। तो इसका सही उत्तर है ए, अर्थात केवल एक। मेल्ट डाउन सर्वोपयुक्त वर्णित है स्टॉक कीमतों की गिरावट के लिए। आगे है, नीचे दो वक्तव्य दिए गए हैं। भारतीय कथन है, भारतीय आर्थिक नीति की अंदर और बाहर दोनों ओर से अधिकाधिक आलोचना हो रही है और कथन आर में है, आलोचना अधिकांशतः आदर्शों के भेदों पर आधारित है। तो इसका सही उत्तर ए होगा, अर्थात ए और आर दोनों सही हैं और आर ए की सही स्पष्टीकरण करता है। अगला प्रश्न है, उन्नीस सौ इक्यानवे में नई आर्थिक नीति में अपनाई गई मुख्य रणनीति थी। तो इसका डी उपरोक्त सभी, अर्थात उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण। अगला प्रश्न है, भारत में आर्थिक उदारीकरण शुरू हुई। तो इसका उत्तर है ए, औद्योगिक लाइसेंस नीति में वास्तविक बदलाव के साथ। जून उन्नीस सौ इक्यानवे में नरसिम्हा राव सरकार के सत्ता ग्रहण के पश्चात अपनाई गई नई आर्थिक नीति के तहत उदारीकरण का प्रारंभ 24 जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे को हुआ। 24 जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे को नई औद्योगिक नीति घोषणा हुई। इस नीति में 18 प्रमुख उद्योगों को छोड़कर अन्य सभी उद्योगों को लाइसेंस से मुक्त कर दिया गया। अगला प्रश्न है, भारत की व्यावसायिक संरचना के वर्षों बाद भी लगभग वैसा ही बने रहने का एक कारण है। तो इसका उत्तर है डी, अर्थात आर्थिक विकास के लिए कृषि से उद्योग की दिशा में अंतरण के महत्व की जनता को अधिकतर जानकारी नहीं है। स्वतंत्रता के बाद भारत के जीडीपी में कई गुना वृद्धि तथा जीडीपी में प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक क्षेत्र में योगदान में बृहत परिवर्तन के बावजूद भारत की व्यावसायिक संरचना कमोवेश स्थिर बनी हुई है। इसका मुख्य कारण आर्थिक विकास के लिए कृषि से उद्योग की दिशा में अंतरण की कमी है। यद्यपि जनता एक इस विषय में भिज्ञ है, परंतु आज भी कृषि को उद्योग नहीं अपितु परंपरा ही माना जाता है। अगला प्रश्न है, भारत में अपनाई गई नई आर्थिक नीति के दो घटकों स्थिरीकरण और संरचनात्मक समायोजन के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो इसका उत्तर है बी, संरचनात्मक समायोजन क्रमिक बहुपद प्रक्रम, जबकि स्थिरीकरण त्वरित अनुकूलन प्रक्रम है। अगला प्रश्न है, भारतीय अर्थव्यवस्था के उदारीकरण का अग्रदूत सॉरी अग्रदूत किसको कहा जाता है? तो इसका उत्तर है ए, डॉक्टर मनमोहन सिंह। भारतीय अर्थव्यवस्था में उदारीकरण वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे से माना जाता है। उस समय डॉक्टर मनमोहन सिंह भारत के वित्त मंत्री थे। परिणामतः उन्हें ही भारतीय अर्थव्यवस्था के उदारीकरण का अग्रदूत कहा जाता है। अगला प्रश्न है, किसी देश की आर्थिक वृद्धि की सर्वाधिक उपयुक्त माप है? तो इसका उत्तर है डी, प्रति व्यक्ति उत्पाद। किसी देश की आर्थिक समृद्धि की सर्वाधिक उपयुक्त माप प्रति व्यक्ति उत्पाद या प्रति व्यक्ति वास्तविक राष्ट्रीय आय होती है, क्योंकि यह राष्ट्रीय आय की प्रति व्यक्ति उपलब्धता को दर्शाता है। अब आगे है, किसी देश में जीवित स्तर प्रतिबिंबित होता है? तो इसका उत्तर है बी, राष्ट्रीय प्रति व्यक्ति आय से। अगला प्रश्न है, वर्तमान मूल्यों पर प्रति व्यक्ति आय की वृद्धि दर स्थिर मूल्यों पर प्रति व्यक्ति आय की वृद्धि दर से अपेक्षाकृत अधिक है, क्योंकि स्थिर मूल्यों पर प्रति व्यक्ति आय की वृद्धि दर में क्या ध्यान रखा जाता है? तो इसका उत्तर है सी, मुद्रास्फीति की वृद्धि दर का। वर्तमान मूल्यों पर प्रति व्यक्ति आय में से मुद्रास्फीति की वृद्धि दर को घटाने पर स्थिर मूल्यों पर प्रति व्यक्ति आय प्राप्त होता है। स्पष्ट है कि वर्तमान मूल्यों पर प्रति व्यक्ति आय की वृद्धि दर का मूल्य स्थिर कीमतों पर प्रति व्यक्ति आय की वृद्धि दर से मूल्य की अपेक्षा अधिक होगा तथा यह अंतर मुद्रास्फीति की दर के मूल्य के बराबर होगा। अगला प्रश्न है, अठारह सौ सड़सठ से अड़सठ में भारत के प्रति व्यक्ति आय बीस रुपये थी, यह सर्वप्रथम अभिनिश्चित किया। तो इसका उत्तर है डी, दादा भाई नौरोजी। सर्वप्रथम दादा भाई नौरोजी ने राष्ट्रीय आय का आकलन करते हुए अठारह सौ सड़सठ से अड़सठ में भारत में प्रति व्यक्ति आय बीस रुपया होने का आकलन किया था। आगे है, उन्नीस सौ उनचास में भारत सरकार द्वारा नियुक्त राष्ट्रीय आय समिति का अध्यक्ष निम्नलिखित में से कौन था? तो इसका उत्तर है बी, पीसी महालनोबिस। वर्ष उन्नीस सौ उनचास में भारत सरकार द्वारा नियुक्त राष्ट्रीय आय समिति के अध्यक्ष पीसी महालनोबिस थे। डॉक्टर आर गॉडगिल तथा वी के आर वी राव इस समिति के सदस्य थे। अगला प्रश्न है, किस अर्थव्यवस्था ने भारत में सबसे पहले वैज्ञानिक दृष्टि से राष्ट्रीय आय की गणना की? तो इसका उत्तर है वी के आर वी राव. स्वतंत्रता से पूर्व राष्ट्रीय आय के अनुमान का प्रथम प्रयास दादा भाई नौरोजी ने अठारह सौ अड़सठ में किया था, जबकि प्रथम वैज्ञानिक अनुमान वी के आर वी राव ने किया। अगला प्रश्न है, बीते हुए नब्बे के दशक में सकल राष्ट्रीय उत्पाद की अधिकतम वृद्धि दर किस वर्ष में थी? तो इसका उत्तर है सी, उन्नीस सौ छियानवे से संतानवे। उन्नीस सौ नब्बे से दो हज़ार के दशक के दौरान वित्तीय वर्ष उन्नीस सौ छियानवे संतानवे में सकल राष्ट्रीय उत्पाद की वृद्धि दर आठ प्रतिशत थी, जो इस दशक के किसी भी अन्य वित्तीय वर्ष में प्राप्त सकेलू राष्ट्रीय सॉरी प्राप्त सकल राष्ट्रीय उत्पाद की वृद्धि दर की अपेक्षा अधिक थी। दो हज़ार एक दस के दशक में सकल राष्ट्रीय उत्पाद की सर्वाधिक वृद्धि दर वर्ष दो हज़ार छः सात में रही। अगला प्रश्न है, भारत में राष्ट्रीय आय समंकों का आकलन किया जाता है। तो इसका उत्तर है डी, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन द्वारा। अगला प्रश्न है, भारत में राष्ट्रीय आय का प्राकलन किया जाता है। तो इसका उत्तर है बी, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन द्वारा। अगला प्रश्न है, भारत की राष्ट्रीय आय कौन अनुमानित करता है? तो इसका उत्तर है डी, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन। अगला प्रश्न है, भारत में राष्ट्रीय आय की गणना निम्नलिखित में से किसके द्वारा की जाती है? तो इसका उत्तर है सी, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन। अगला प्रश्न है, भारत में पूंजी निर्माण के आंकड़े एकत्रित करने का काम कौन करता है? तो इसका उत्तर है ए, भारतीय रिजर्व बैंक और केंद्रीय सांख्यिकी संगठन। भारत में पूंजी निर्माण के आंकड़े एकत्रित करने का काम भारतीय रिजर्व बैंक और केंद्रीय संगठन द्वारा किया जाता है। अगला प्रश्न है, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन द्वारा फरवरी उन्नीस सौ निन्यानवे में जारी की गई नई जीडीपी श्रृंखला निम्नलिखित में से किस एक वर्ष की आधार कीमत के संदर्भ में है? तो इसका उत्तर है सी, उन्नीस सौ तिरानवे से चौरानवे। अब आइए चलते अगले प्रश्न पर।
तो आज इतना ही रहने देते हैं क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा होते जा रहा है। फिर मिलते हैं इसी के अगले पार्ट के साथ। आज के लिए बस इतना ही। आशा करता हूँ आप लोगों को हमारा यह वीडियो पसंद आया हो। अगर आप लोगों को हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद।